सीकर जिले में दुलहन अपरन मामले में जाँच अधिकारी नहीं बदलने से जार्ट समाज में अब आक्रोष्ट देखने को मिल रहा है और ऐसे में जार्ट समाज ने कल सीकर बन का हवान भी कर दिया है साथ ही प्रशासन को 24 गंटे का अल्टिमेटम दिया है कि अगर उनकी मांगे फूरी नहीं की गई तो कलेक्टर एस्वी के बंगलो का घैराफ किया जाएगा और इसकी जिम्हेदारी जिला प्रशासन की ही होगी पिछले एक सब्ता से जिस परकार से सिकर के अंदर एक नागवा ग्राम की गटना हुई थी एक दुलान अपरन के मामले को लेकर उस मामले में पिछले तीन चार दिनों से उस दुलान के बरामद होने के बाद में शिकर के पुलिस परसासन ने उस लड़की के बयान न करवा कर और एक जाती विशेश के अधिकारी को उसका जाँच अधिकारी बिढ़ा कर मामले को गुम्रा किया जा रहा है और इससे पहले दुलहन अपरन मामले मेरी शपक्षजाँच के मांग के लिए जार्ट साही तन्य समाज के लोगों ने कलेक्टेट के सामने प्रदर्शन किया कलेक्टर एसपी को ग्यापन सौंप कर जांच हतिकारी महाविर सिंग राथ और को हटाने की मांग की है ग्यापन में आरूप लगाया गया है कि जाती विचेश के लोगों ने निर्दोश लोगों को भसाने का शड़यंत्र रचा है जिसे बरदाश्त नहीं किया जाएगा लोगों ने मांग की है कि जिस दुलहन के अपरन का आरूप लगा है उसके कोट में बयान करवाय जाए लेकिन दुलहन अपने परिचरों के साथ है और आरूपियों को पुलिस ने जेल भेज दिया है